मॉर्निंग। सबसे पहले तो रिजल्ट से शुरुआत करिए, कैसे आए हैं?
जी बिल्कुल, सबसे पहले Tata Motors के बारे में कहूँगा। ओवरऑल जो है वीक नतीजे देखने मिले, रेवेन्यू जो है इनलाइन सेट ऑफ नंबर्स आए हैं, लेकिन एबिडा और मार्जिन वो बिलो एस्टिमेट्स आए हैं। और जो सरप्राइजिंग बात है कि जो लॉसेज है वो बढ़ गई है। अनुमान था लगभग 1700 करोड़ का लॉस आएगा, लेकिन 5000 करोड़ से ऊपर जो है ओवरऑल लॉसेज आए हैं। अभी इम्पैक्ट आई है जेएलआर सेगमेंट के कारण। तो यहाँ पे जो है मैं ज़रूर कहूँगा कि जेएलआर के जो रेवेन्यूज़ के बारे में बात करूँ, यहाँ पे रेवेन्यू ऑलमोस्ट 11% गिर गया ईयर ऑन ईयर बेसिस और मार्जिन्स में भी दबाव देखने मिला है। यहाँ पे एक प्री टैक्स लॉस देखने को मिला था 110 मिलियन पाउंड्स का। इसके कारण जो है आपके सेमीकंडक्टर इश्यूज देखने मिले और ऑफ कोर्स फॉरेक्स में भी जो है उसका इम्पैक्ट के कारण जो है आपको नंबर्स जो है वीक देखने मिले कंसोलिडेटेड बेसिस में, और वर्किंग कैपिटल में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम आई। लेकिन भारत के अगर ऑपरेशंस और आंकड़ों की बात करें तो कमर्शियल व्हीकल ले लीजिए, पैसेंजर व्हीकल ले लीजिए, दोनों में स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम्स देखने मिले हैं, मार्जिन्स में भी इंप्रूवमेंट देखने मिली। अगर आप स्टैंड अलोन बिजनेस को देखें तो ओवरऑल जो है हम कह सकते हैं कि एक डिसेंट सेट ऑफ नंबर्स जो है इंडियन के लिए आए थे, लेकिन ओवरऑल जो कंसोलिडेटेड बेसिस में बात करें उसके कारण जो है वीक नंबर्स जो है देखने मिले हैं आपको Tata Motors के लिए। इसके अलावा जो है फोकस में रहेगा वायदे बाजार से यूनाइटेड ब्रूरीज, बहुत अच्छे सेट ऑफ नंबर्स देखने मिले हैं। कल ही यूनाइटेड स्पिरिट्स के भी नतीजे अच्छे आए थे, कंजम्पशन थीम अच्छा चल रहा है, वॉल्यूम भी है डबल हो चुका है पिछले साल से अगर कंपेयर करें तो, और जो सेल्स हुई थी वॉल्यूम ग्रोथ लगभग 8% का हुआ है और आय में भी लगभग आप देख सकते हैं कि दो ऑलमोस्ट दो गुना हो चुका है। VIP Industries भी एक टाइप से बहुत शानदार नंबर्स देखने मिले हैं। यहाँ पे रेवेन्यू लगभग 3 गुना बढ़ गया है, एबिडा में भी 8 गुना जो है उछाल देखने मिला। ये पहली बार डिसरप्शन फ्री क्वार्टर जो हुआ है, पीक सीजन का कहा जाता है, तो ये इसमें जो है मोस्ट ऑफ द पॉजिटिव जो है फैक्टर्स एक साथ प्ले आउट हुए हैं और वॉल्यूम ग्रोथ भी प्री कोविड लेवल्स के ऊपर चले गए हैं। पूनावाला फिनकॉर्प भी फोकस में रहेगा, यहाँ पे भी अच्छे नंबर्स देखने मिले हैं, एसेट क्वालिटी में इंप्रूवमेंट देखने मिला है और एनआई भी जो है नेट इंटरेस्ट इनकम यहाँ पे भी 33% का ग्रोथ देखने मिला है। कंपनी ऑलरेडी इनिशिएट कर दी है 1000 करोड़ रुपए का fund raising activity. Dixon Tech के मिले जुले नतीजे देखने मिले हैं और ऑफकोर्स सीक्वेंशियली जो है मार्जिन में और थोड़ा दबाव देखने मिला है। हालांकि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे रेवेन्यू 50% के ऊपर ग्रोथ किया है। कैपेक्स थीम को फोकस करते हुए capital good stocks company Schaeffler India focus में रहेगा और अच्छे शानदार नतीजे देखने मिले हैं। रेवेन्यू 42% का ग्रोथ गया है और नेट प्रॉफिट में भी 76% का उछाल देखने मिला है। वेल्सपन इंडिया जो है हालांकि वीक सेट ऑफ नंबर्स देखने मिले हैं, रेवेन्यू में भी 12% का गिरावट देखने मिला है और जो एबिडा है वहाँ पे लगभग 60 करोड़ का जो है लॉस देखने मिला। अब याद रखिएगा कि इनके जो रॉ मटेरियल कॉस्ट है उसमें जो है बहुत बढ़ोतरी हुई है, कॉटन प्राइसेस में भी जो है एकदम रिकॉर्ड हाइस पे थे फर्स्ट क्वार्टर पे, तो उसके कारण ये इम्पैक्ट देखने मिला है। एंड ऑफकोर्स तो कंपनी की कमेंट्री एक्सपोर्ट्स में जो है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी क्योंकि ग्लोबली जो डिमांड है वो थोड़ी कम हो गई है रिसेशन फियर्स के कारण।
बाइकॉन भी फोकस में रहेगा। ओवरऑल देखा जाए तो एबिडा में जो है मिस हुई है एस्टिमेट्स की, और अगर सीक्वेंशियली भी नंबर्स देखें तो यहाँ पे जो है नंबर्स थोड़े कम आए हैं। IIFL Finance दूसरी जगह अच्छे नंबर्स देखने मिले हैं। नेट इंटरेस्ट इनकम में लगभग 24% का उछाल देखने मिला और पैट में 29% का। अब फिनो पेमेंट्स बैंक भी फोकस में रहेगा, यहाँ पे भी अच्छे नतीजे देखने मिले हैं और आप देख सकते हैं कि एक स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ ग्रोथ जो है दिखी है स्टॉक में। श्रीराम सिटी यूनियन फाइनेंस यहाँ पे देख सकते हैं नेट इंटरेस्ट इनकम में लगभग 21% का ग्रोथ आया है और डिसबर्समेंट में 74% का उछाल आया है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। और प्रोविजंस भी देखा जाए तो सिर्फ 10 करोड़ का प्रोविजंस है, तो प्रोविजंस के भी आंकड़े जो है थोड़े से बड़े हैं और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अच्छे नतीजे देखने मिले हैं। महिंद्रा लाइफ स्पेस डेवलपमेंट के जो डेवलपर्स के जो स्टॉक है यहाँ पे वीक सेट ऑफ नंबर्स देखने मिले हैं। रेवेन्यू लगभग 36% डाउन है। मोल्टेक पैकेजिंग जो है मिले जुले नतीजे देखने मिले हैं। रेवेन्यू और नेट प्रॉफिट हालांकि 50% के ऊपर है, लेकिन आगे जाते हुए जो पैकेजिंग सेगमेंट में जो आप कह सकते हैं गाइडेंस आ रही है इंडस्ट्री से, वहाँ पे जो है ग्लोबल डिमांड और जो कह सकते हैं राइजिंग इनपुट कॉस्ट, ये दो जो है आपके हेडविंड रह सकते हैं। आरती ड्रग्स जैसे कि बाइकॉन के नतीजे आए फार्मा स्पेस में, आरती ड्रग्स के भी नतीजे में जो है आपके बॉटम लाइन नंबर्स में इम्पैक्ट देखने मिली है और मार्जिन्स में तो है लगभग 300 बेसिस पॉइंट्स का गिरावट देखने मिला है। जेके लक्ष्मी सीमेंट के भी वीक नतीजे देखने मिले हैं। रेवेन्यू लगभग 25% गिर गया है और मार्जिन्स जो है लगभग 400 बेसिस पॉइंट्स का गिरावट देखने मिला है। तो थोड़े से वीक सेट ऑफ नंबर्स देखने मिले और देर रात होम फर्स्ट फाइनेंस के भी नंबर आखिर में आए थे और यहाँ पे अच्छे सेट ऑफ नंबर्स देखने मिले। रिसेंटली लिस्टेड स्टॉक थी और नेट इंटरेस्ट इनकम में 50% का ग्रोथ आया है और इवन आप कह सकते हैं आप पैट में भी जो है लगभग 46% का ग्रोथ आया है। तो एक टाइप से कह सकते हैं मिले जुले सेट ऑफ नंबर्स आए हैं। फार्मा स्पेस में ज़रूर दबाव देखने को मिल रहा है आ, आगे जाते हुए, लेकिन कुछ कुछ सेक्टर्स है जैसे कि VIP Industries हो गया, यूनाइटेड ब्रूरीज हो गया, जो ओवरऑल जो है प्री कोविड लेवल्स के ऊपर जो है उनके ऑपरेशनल नंबर्स आ रहे हैं। तो एक टाइप से मिक्स सेट ऑफ नंबर्स देखने मिल रहा है आपको एफ एन ओ स्पेस में।
ओके, तो करीब चौदह पंद्रह रिजल्ट्स शरद आपको बता रहे थे, उसके अलावा भी बहुत सारे नतीजे आए हैं, सब तो आपके सामने नहीं रख सकते, लेकिन ये कुछ अहम नंबर्स आपके सामने हमने रखे हैं। शरद, इसके अलावा खबरों वाले शेयर्स कौन से हैं?
जी बिल्कुल, सबसे पहले तो spicejet न्यूज़ में रहने वाला है और डीजीसीए ने जो है ऑर्डर किया है spicejet को कि लगभग 50% ऑफ जिनको जो अप्रूव फ्लाइट है 8 हफ्ते तक जो है ऑपरेट जो है सिर्फ कर सकते हैं। मतलब क्योंकि बहुत सारे टेक्निकल स्नैक्स देखने मिल रहे थे, तो एक टाइप से कह सकते हैं कि डीजीसीए कह रहे हैं कि ये सर्वेलेंस पे रखेंगे और ऑफकोर्स सिर्फ 50% जो फ्लाइट है वही उड़ पाएंगे। तो उसके कारण आप बस ये याद रखिएगा कि अगर आपने spicejet की टिकट खरीदी है अगले 8 हफ्तों में तो आपके पास 50% प्रोबेबिलिटी है कि आपकी टिकट कैंसिल भी हो सकती है। तो ये चीज़ ज़रूर ध्यान से रखिएगा जब आप ट्रैवल करेंगे। और spicejet का भी जो है बयान आया है कि अभी लीन ट्रैवल सीजन चल रही है तो इम्पैक्ट ज़्यादा नहीं पड़ेगा और पूरी एब्सोल्यूट इम्पैक्ट नहीं पड़ने वाली है फ्लाइट ऑपरेशंस में, पर ज़रूर देखिएगा स्टॉक को। Union Bank of India focus में रहेगा। यहाँ पे जो है सोर्सेज खबर आ रहे हैं कि बैंक जो है लगभग 3500 करोड़ क्यूआईपी के जरिए रेज करेगा, लेकिन ये तीसरे तिमाही पे इस वित्त साल में होने वाली है। ऑलरेडी बैंक 1320 करोड़ टीयर वन बॉन्ड से उठा ली है और यूनियन बैंक को एडवाइस किया गया कि क्यूआईपी तभी लाए जब मार्केट कंडीशंस इंप्रूव किए जाए। बजाज फिनसर्व भी फोकस में रहेगा। आज जो है बोर्ड कंसिडर करेगी शेयर स्प्लिट और बोनस इशू, तो ऑफकोर्स स्टॉक में जो है ध्यान रखिएगा। हीरो मोटोकॉर्प में ने जो है एसेंचर के साथ करार किया है, जहां पे सप्लाई चेन ट्रांसफॉर्मेशन होती है उसको लेके जो है उन्होंने डील की है। हाल भी रहेगा फोकस में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स, उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किए 100 मिलियन डॉलर्स के ऊपर हनीवेल के साथ, उनके एच टी टी फोर्टी इंजन के साथ। और आखिर में मैं बात करूंगा बी पी सी एल में, यहाँ पे कैबिनेट की एक अप्रूवल आई है, उनकी आर्म को जो है लगभग एक्स्ट्रा 1.6 बिलियन डॉलर्स जो है ब्राज़ीलियन ब्लॉक में वो इन्वेस्ट करने के लिए।
बिल्कुल, तो ये टॉप फाइव खबरें हम आपको बताए थे।